हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत बढ़िया होंगे। तो बच्चों, MOLE CONCEPT का अगला लेक्चर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। लास्ट क्लास तक हमने क्या पढ़ा था? तो लास्ट क्लास तक हमने बात करी थी भैया एक तरीके से स्टोइकियोमेट्री ऑफ रिएक्शन की। मैं एक बार वापस से आपको बता देता हूं कि पहली बात तो MOLE CONCEPT में आप किसी भी रिएक्शन से रिलेटेड कोई भी किसी भी तरीके का क्वेश्चन अगर आप अटेम्प्ट करते हो तो वहां पर आपको क्या ध्यान में रखना है कि रिएक्शन आपकी बैलेंस होनी चाहिए। रिएक्शन अगर बैलेंस नहीं है और क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किया तो वो क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। तो पहली कंडीशन रिएक्शन बैलेंस होनी चाहिए। स्टोइकियोमेट्री का मतलब क्या होता है? तो स्टोइकियोमेट्री का मतलब ये होता है कि रिएक्टेंट के कितने अमाउंट से प्रोडक्ट का कितना अमाउंट बनेगा। तो स्टोइकियोमेट्री जो है ना वो आपको किसी भी केमिकल रिएक्शन में, बैलेंस केमिकल रिएक्शन में रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच में जो क्वांटिटेटिव रिलेशन है वो प्रोवाइड करवाती है। कहने का मतलब कितनी क्वांटिटी से कितनी क्वांटिटी, मतलब कितनी क्वांटिटी रिएक्टेंट से कितनी क्वांटिटी प्रोडक्ट की बनेगी, है ना। तो ये क्या होती है? स्टोइकियोमेट्री होती है। अब आप समझो जरा कि स्टोइकियोमेट्री से रिलेटेड प्रॉब्लम्स की बात हम कर रहे थे, है ना। और प्रॉब्लम्स में सबसे पहले हमने देखा था भैया केस वन, और केस वन क्या था? केस वन था सिंगल रिएजेंट प्रॉब्लम्स, ठीक है। सिंगल रिएजेंट प्रॉब्लम्स यानी कि इस तरीके के क्वेश्चन, इस तरीके के सवाल जिनमें केवल एक ही रिएजेंट होता है, केवल सिंगल रिएजेंट, एक रिएजेंट होगा, वो जो है वो सारे के सारे क्वेश्चन हम यहां पर देखने वाले हैं। एक सिंपल सा आसान सा क्वेश्चन मैंने पिछली क्लास में भी आपको बताया था, है ना। और इसके अलावा जो है वो आपको एक रिलेशन लिखना भी मैंने बताया था कि वो रिलेशन जो है वो क्या होता है, वो यूनिटी मेथड से ही जो है वो एक तरीके से रिलेशन बनाया जाता है या रिलेशन बनाया गया है। हम डायरेक्टली आते हैं भैया सिंगल रिएजेंट प्रॉब्लम, वैसे तो इसमें कुछ बताने वाला है नहीं, डायरेक्टली इसको जो है वो हम ज्यादा से ज्यादा एग्जाम्पल और ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन से ही इसको हम समझ सकते हैं, ठीक है। तो देखो जरा कि क्वेश्चन कुछ भी आए वो तो है ही अपना, जैसे मैंने आपको MOLE CONCEPT में बार बार मैं बोलता हूं कि यार देखो क्वेश्चन में कुछ भी पूछा हो चाहे क्वेश्चन में कुछ भी दिया हो, आपको क्या करना है, आपको कैलकुलेशन हमेशा किसकी करनी होती है, मोल की ही करनी होती है। कैलकुलेशन जो है ना वो हमेशा केवल और केवल किसकी होगी, मोल की। आपको उसने कुछ भी दे रखा है, आपको उसने कुछ भी पूछा है, आप तो सबसे पहले मोल ही कैलकुलेट करोगे, है ना। और मोल कैलकुलेट करके उसके बाद में हम कन्वर्ट करते जाएंगे, चाहे उसने मास पूछा हो, चाहे उसने वॉल्यूम पूछा हो, चाहे नंबर ऑफ, अ, मॉलिक्यूल्स या नंबर ऑफ एटम्स पूछे हो, हम कैलकुलेट जो हो आगे से आगे करते जाएंगे। तो देखो जरा कि जैसे क्वेश्चन है calculate the mass of H2 and volume of N2 at STP, ठीक है, formed by, formed by dissociation of NH3, formed by dissociation of, जैसे ये आपको दे दिया 3.4 gram of NH3 in the given reaction, in the given reaction, है ना। बहुत ही सिंपल सा काम है, एक रिएक्शन दे रखी है भैया आपको, NH3 is converting it to N2 plus H2, है ना, ये रिएक्शन है, है ना। और इस रिएक्शन में आपको देखो क्या दे रखा है और क्या पूछा है, हम सबसे पहले इसी की बात कर लेते हैं। तो सिंपल सा काम है भैया, आसान सा काम है, ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है आपको। सबसे पहले तो रिएक्शन, तो रिएक्शन भैया हमारी ये है NH3 is converting into N2 और साथ में क्या है H2। मैंने क्या कहा आपको, सबसे पहला काम आपका होना चाहिए कि आपकी रिएक्शन जो है वो बैलेंस होनी चाहिए। आप सबसे पहले यही चेक करोगे कि यार रिएक्शन बैलेंस है कि नहीं है, है ना। पहला काम यही है, क्योंकि रिएक्शन जो बहुत बार आपको बैलेंस करके नहीं देगा, तो रिएक्शन को मैं बैलेंस करूंगा, यहाँ पर दो, यहाँ पर जो कितना लगा दो, तीन लगा दो। आप रिएक्शन को कैसे भी बैलेंस कर सकते हो। जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है वो कुछ भी काम ले लो, जैसे यहाँ पर जो आपने एक रखा, यहाँ वन बाई टू लगा दिया, यहाँ थ्री बाई टू लगा दिया, तो भी जो आंसर वही आएगा, आंसर से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस रिएक्शन आपकी क्या होनी चाहिए, बैलेंस होनी ही चाहिए, ठीक है। तो ये हमारे पास रिएक्शन है। अब गिवन क्या है भैया, गिवन ये है कि आपको जो है ना NH3 का दे रखा है कितना, 3.4 ग्राम, इसका दे रखा है 3.4 ग्राम। और मैंने आपको क्या बता रखा है कि जो भी कैलकुलेशन होगी वो मोल से ही होगी। आपको क्या करना है, सबसे पहले जो भी गिवन है उसको मोल में कन्वर्ट करना है और सारी की सारी कैलकुलेशन किससे करनी है, मोल से ही करनी है। तो गिवन ये है, मैं काम करता हूं इसको मोल में कन्वर्ट कर लेता हूं। तो मोल में कन्वर्ट करना हमें आता है given mass upon molar mass. तो इसका मोल आ गया कितना, 0.2, ठीक। अब आपको क्या पूछा है, तो भैया देखो जरा, मैंने आपको क्या कहा था, रिलेशन, वो हम एक रिलेशन जो मैंने बताया था वो रिलेशन हम लिखते हैं। क्या था भैया, reacting mole of NH3 divide by stoichiometric coefficient कितना है 2, ये इक्वल आएगा भैया formed mole of N2 divide by stoichiometric coefficient कितना है 1, और ये इक्वल आएगा भैया formed mole of hydrogen divide by stoichiometric coefficient कितना है 3। ये कंडीशन है हमारे पास। तो अब आप देखो जरा कि भाई सबसे पहले मुझे मान लो N2 के बारे में निकालना है, फोर एन टू, मुझे N2 के बारे में कैलकुलेशन करनी है। तो जिसके बारे में आपको दे रखा है और जिसके बारे में पूछा है उन दोनों को रखो, बाकी को सबको क्या कर दो, हटा दो। तो मेरे को जो है वो इंफॉर्मेशन दे रखी है भैया NH3 के बारे में डिवाइड बाय 2, और मुझे इंफॉर्मेशन पूछी है नाइट्रोजन के बारे में डिवाइड बाय 1।
है ना। तो एन एच थ्री के कितने मोल रिएक्ट करवाना है, पॉइंट टू मोल रिएक्ट करवाना है, तो point two divide by two equal to N N two by कितना वन। तो यहां से मेरे पास एन एन टू की वैल्यू आ गई जीरो पॉइंट कितना वन। ये लो जी, कहने का मतलब ये है कि भैया अमोनिया के जीरो पॉइंट दो मोल से नाइट्रोजन के जीरो पॉइंट एक मोल बनेंगे। अमोनिया के पॉइंट दो मोल से नाइट्रोजन के कितने बनेंगे, पॉइंट एक मोल बनेंगे। और स्टोइकियोमेट्री रिएक्शन की यही कहती है। अब देखना कि यार इसके दो मोल से इसका कितना बन रहा है, एक मोल बन रहा है, कि दो मोल अमोनिया से एक मोल एन टू बन रहा है, तो एक से कितना बनेगा, एक से बनेगा भैया वन बाय टू, है ना, एक से वन बाय टू बनेगा। और जो है वो फिर पॉइंट टू से कितना बनेगा, तो पॉइंट टू से जो है वो उसका आधा बन जाएगा, कितना, पॉइंट वन, है ना। तो ये है हमारे पास कंडीशन। और जो है वो अब आपको तो वॉल्यूम पूछा है ना, वॉल्यूम, तो वॉल्यूम एट एस टी पी, तो भैया हमें ये पता है कि एक मोल का वॉल्यूम होता है ट्वेंटी टू पॉइंट फोर, है ना, तो पॉइंट वन मोल का वॉल्यूम आ जाएगा कितना, टू पॉइंट टू फोर लीटर। ये लो जी, ये आंसर है, है ना। तो पहले का आंसर आ गया। फिर जो हो यही कैलकुलेशन हमें किसके लिए करनी है, सेम कैलकुलेशन जो है वो हम करेंगे हाइड्रोजन के लिए। तो मैं यहां पर लिखूंगा फोर एच टू। तो हाइड्रोजन के लिए आप देखो जरा कि हमारे पास रिलेशन क्या है, वही बात कि जिसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रखी है, देख किसके बारे में रखी है, एन एच थ्री के बारे में, और जिसके बारे में इंफॉर्मेशन पूछी है उन दोनों को रखो, बाकी को हटा दो। तो आप एन एच थ्री और हाइड्रोजन को क्या कर दो, एक साथ कर दो, तो N N H three divide by two N H two divide by कितना थ्री, यही होगा, देख लो जरा, N N H three divide by two N H two divide by कितना थ्री। और जो हो यहाँ पर वैल्यू रखूंगा तो एन एन एच थ्री तो कितना है, point two divide by two N N H three by three, okay this is N H two, है ना, है ना। तो यहाँ पर एन एच टू की वैल्यू जो है वो निकल के आएगी कितनी, पॉइंट वन, ये लो जी। तो मेरे पास जो है वो कुछ अपन ने पॉइंट थ्री आएगा, ये पॉइंट वन नहीं तो पॉइंट थ्री, है ना। तो हाइड्रोजन के मोल आ गए जीरो पॉइंट थ्री और हाइड्रोजन के मोल जीरो पॉइंट थ्री है। तो आपको देखो क्या पूछा है, आपको पूछा है भैया जी हाइड्रोजन के बारे में, मास ऑफ हाइड्रोजन जो है वो आपको पूछा है। नाइट्रोजन का तो वॉल्यूम पूछा था, वही कैलकुलेशन हमेशा किसकी होगी, मोल की होगी। तो आपको जो है मास ऑफ हाइड्रोजन पूछ रखा है, तो मास ऑफ हाइड्रोजन के लिए मैं काम करता हूँ, इसको क्या कर दूंगा, मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो ये आंसर आएगा जीरो पॉइंट सिक्स ग्राम। ये लो जी हमारे पास ये कंडीशन है, है ना। तो सीधा सा काम है, जितने भी सिंगल रिएजेंट प्रॉब्लम्स है उन सब में आपको यही काम करना है, है ना। मैं एक क्वेश्चन और ले रहा हूँ, बहुत ही आसान सा है, सिंपल सा है, है ना। जैसे इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ, calculate the mass of CaCO3 which can give 1.12 ml of CO2 At STP by dissociation. देखो कि भाई ये सारी रिएक्शन जो मैं बता रहा हूँ ना, ये सारी आसान आसान सी है। हम धीरे धीरे जैसे जैसे केस वन से केस टू की तरफ बढ़ेंगे, केस थ्री की तरफ बढ़ेंगे, तो धीरे धीरे जो है वो लेवल क्या होगा, बढ़ेगा, है ना। तो सिंपल सा काम है। सिंगल रिएजेंट प्रॉब्लम में इसी तरह के क्वेश्चन बनते हैं। तो आप ये इसको समझने की कोशिश करना कि भाई कैल्शियम कार्बोनेट का क्या पूछा है, मास पूछा है, तो पहले तो रिएक्शन आनी चाहिए। कई बार ऐसी कंडीशन आती है कि कुछ कॉमन या कुछ जनरलाइज रिएक्शंस होती है, वो आपको दी हुई नहीं होगी, लेकिन वो आनी चाहिए। जैसे डिसोसिएशन ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट की बात करते हैं तो बहुत ही आसान सा काम है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। कैल्शियम कार्बोनेट टूटेगा, इसको हीट देंगे तो कैसे टूटेगा, कैल्शियम ऑक्साइड सॉलिड और साथ में CO2 गैस। रिएक्शन आपकी बैलेंस होनी चाहिए, तो ये रिएक्शन बैलेंस है, है ना। अब आपको देखो क्या दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है, गिवन ये है भैया, आपको इस बार इसके बारे में इंफॉर्मेशन तो आपको पूछी है, ठीक है, कि जो हमारा कैल्शियम कार्बोनेट है उसके बारे में तो इंफॉर्मेशन जो है वो क्या है, पूछी गई है कि मास ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट आपको कैलकुलेट करना है। मैंने आपको बार-बार बोला है, मैं फिर से बोल रहा हूं, उसने कुछ भी पूछा हो या उसने कुछ भी जो है वो दिया हो, हम तो जो है वो कैलकुलेशन हमेशा किसकी करेंगे, मोल की ही करेंगे। तो यहां पर देखो कैल्शियम ऑक्साइड से कोई लेना देना नहीं है, इसका जरूर आपको वॉल्यूम दे रखा है 1.12 एम एल, है ना, एट एसटीपी। ये ध्यान में रखना, एसटीपी पर ही होना चाहिए, तभी जो है वो हम डायरेक्टली 22.4 से डिवाइड करके, या अगर एमएल में है तो 22,400 से डिवाइड करके जो क्या कर सकते हैं, मोल कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहां पर मोल निकालने का तरीका 1.12 डिवाइड बाय नीचे कितना आ जाएगा, 22,400। क्लियर है बात। तो ये हमारे पास मोल आ गई भैया जी, कितने मोल आ गए, वन बाय ट्वेंटी, है ना, और थाउजेंड, है ना। ये हमारे पास मोल जो है वो निकल के आ गए, और मोल आ गए तो अब आप देखो जरा कि कैल्शियम कार्बोनेट के बारे में पूछा है तो वो रिलेशन क्या कहता है, रिलेशन ये कहता है कि भैया reacting mole of calcium carbonate divide by stoichiometric coefficient, ये इक्वल होगा भैया जी, देखो CO2 के बारे में क्या लिखूंगा, formed mole of CO2 divide by कितना, 1, यही होगा। दोनों का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है, 1 1 है, तो ये मुझे निकालना है, तो N C A C O three, मुझे बताओ आप सी ओ टू के कितने मोल बना रहे हो, वन बाई ट्वेंटी थाउजेंड, तो इतने मोल सी ओ टू के बना रहे हो, इसका मतलब ये है कैल्शियम कार्बोनेट के आपको इतने ही मोल चाहिए, है ना। आप देख लो कि भाई इसका एक मोल इसका एक मोल बनेगा, कि इसके एक मोल से इसका एक मोल बनेगा, या इसका एक मोल बनाने के लिए इसका कितना मोल चाहिए, एक मोल चाहिए, तो बस इसके वन बाय ट्वेंटी थाउजेंड मोल आपको बनाने हैं, तो कैल्शियम कार्बोनेट का कितना चाहिए, वन बाय ट्वेंटी थाउजेंड मोल आपको चाहिए। तो ये तो मोल है, मास की मैं बात कर लेता हूं तो मास आ जाएगा one by twenty thousand into कितना है, 100 है, ये लो जी, है ना। क्योंकि भाई मास निकालने के लिए आपको मोलर मास से क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ध्यान रखना, बार बार क्यों भूल जाते हो, एक चीज दिमाग में रखो कि एक मोल का मास होता है मोलर मास के इक्वल, है ना। एक मोल का मास होता है कितना, मोलर मास के इक्वल। तो जितने भी मोल दे रखे हैं उसको आपको मोलर मास से मल्टीप्लाई कर देना है, और मोलर मास से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास क्या निकल के आ जाएगा, मास निकल के आ जाएगा। ये कैंसिल हुआ तो भैया हमारे पास आया वन बाई टू हंड्रेड ग्राम। ये लो जी, यही हमारा क्या है, आंसर है। और इसको जो है वो किसी और फॉर्मेट में भी वो लिख के दे सकता है, जैसे point zero zero five gram जो है वो इस तरीके से लिख के दे सकता है। तो भैया ये है सिंगल रिएजेंट प्रॉब्लम। आप देखो इन सब में जो है एक चीज कॉमन है कि एक ही रिएजेंट है, ठीक है। आप इससे पहले वाला क्वेश्चन देखो कि केवल एक ही रिएजेंट था, इसमें भी कि रिएक्शन है ना, एक ही रिएजेंट है, है ना, इसमें भी एक ही रिएजेंट है। कल जो पिछली क्लास में मैंने जो आपको क्वेश्चन करवाया था उसमें भी एक ही रिएजेंट था। ये सिंगल रिएजेंट प्रॉब्लम केस वन, बहुत ही आसान सा काम है। बस केवल और केवल ये जो रिलेशन हम लिखते हैं ना, ये जो रिलेशन है, ये रिलेशन जो है वो आपको लिखना आना चाहिए। आई होप मेरी बातें आपके समझ में आ रही होगी, ठीक है। तो नेक्स्ट जो है वो अपन, अ, उसकी तरफ बढ़ते हैं, केस सेकंड की तरफ बढ़ते हैं। देखिएगा केस सेकंड, ठीक है। अब केस सेकंड क्या कहता है? केस सेकंड ये कहता है कि भैया अगर मान लो आपको जो है वो एक से ज्यादा रिएजेंट दे रखे हैं, ठीक है। कंडीशन ऐसी है कि अब तक तो कंडीशन ये थी कि एक ही रिएजेंट था, लेकिन अब कंडीशन ऐसी है कि एक से ज्यादा रिएजेंट हो, है ना, लेकिन आपको क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन केवल एक ही रिएजेंट के बारे में दे रखी हो, है ना। तो मैं यहां पर लिखूंगा कि if more than one, more than one reagents are present, are present, but information is given only about any one reagent, ठीक है भैया। ये केस है हमारे पास, है ना, कि अगर जो है वो कंडीशन ऐसी है कि रिएजेंट तो एक से ज्यादा है, लेकिन क्वेश्चन में जो इंफॉर्मेशन है ना वो एक ही रिएजेंट के बारे में दे रखा है। और भैया ऐसा केस जब भी आए, ऐसी कंडीशन जब भी आए, तो आपको क्या करना है, वही कि फर्स्ट केस के जैसे ही इस तरीके को ट्रीट करना है। आप ठीक जो है फर्स्ट केस की तरह ही इसको हैंडल करोगे, आप जो उसको सिंगल रिएजेंट प्रॉब्लम की तरह ही इसको क्या करोगे, ट्रीट करके बाद में जो आंसर बताओगे। कैसे करना है उसके लिए मैं पहले लिख देता हूं कि भैया in this case, in this case, ठीक है, okay, in this case the problem will be treated like single reagent प्रॉब्लम, ठीक है। तो आपको जो है इसको किसकी तरह ट्रीट करना है, तो सिंगल रिएजेंट प्रॉब्लम है उसी की तरह जो है उसको ट्रीट करना है। एक क्वेश्चन से इसको हम समझ लेते हैं। देखना जरा कि भैया क्वेश्चन जो है वो हमारे पास ऐसा है कि in the given reaction, in the given reaction calculate the number of moles of NH3 formed by, formed by 0.1 gram of H2। ठीक है, ये रिएक्शन दे रखी है भैया जी, N two plus three H two is converting into two N H three. देखो भाई, आप चाहे जेई की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप नीट की तैयारी कर रहे हो, है ना, ये मैं बेसिक बेसिक से क्वेश्चन करवा रहा हूँ। और अगर आप जो है वो जैसे नीट के बच्चों को तो कोई दिक्कत ही नहीं है, अगर आप जेई की तैयारी कर रहे हो तो जेई वालों के लिए मैं बोलूँगा कि भैया पहले जो है वो ये बेसिक जो है वो कंप्लीट होना चाहिए या बेसिक जो है वो क्लियर होना चाहिए। ये कई बार जो है ऐसी कंडीशन आती है ना कि सर क्वेश्चन नहीं बनते हैं, क्यों नहीं बनते हैं? क्योंकि सर बेसिक क्लियर नहीं हुआ इसलिए नहीं बनते हैं। अब वो बेसिक क्लियर कैसे होगा कि अगर आप ये मानते हो कि भाई ये, अ, क्वेश्चन जो है वो कम लेवल के हैं या जो है वो क्वेश्चन जो है बहुत ही आसान से क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। आप पहले जो है वो इन क्वेश्चंस पर अगर जो है वो थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करोगे, थोड़ा सा जो है कंसेप्ट को समझोगे, कंसेप्ट जो है इसी तरह के क्वेश्चन से समझ में आएगा, तो जो है वो धीरे धीरे लेवल जब बढ़ेगा तो जो है वो फिर आपकी प्रैक्टिस होना स्टार्ट हो जाएगी। और जो है मैं ये नहीं मानता हूँ कि भाई लेवल की बात जो है वो बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि जेईई मेंस और नीट जो है वो दोनों, अ, अप्रोक्सीमेटली जो है वो सेम लेवल पर जो है वो होते हैं एग्जाम्स, ठीक है ना। और रही बात एडवांस की, तो उसके लिए जो आपको खूब प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो आप कंसेप्ट को स्ट्रॉन्ग करने के लिए पहले जो वो इन क्वेश्चंस पर जो प्रैक्टिस करें, है ना। तो आसान सा काम है, जैसे ये क्वेश्चन है हमारे पास और आपको जो इसमें क्या पूछा है, आपको जो इसमें ये पूछा है कि भैया एक तरीके से आपको एन एच थ्री के मोल बताने, तरीका वही रहेगा। देखो जरा N two plus three H two, पहला काम तो यही है कि आप ये चेक कर लेना कि यार हमारी रिएक्शन बैलेंस है कि नहीं है। पहला काम ये है, यही चेक करना कि रिएक्शन इज बैलेंस और नॉट, ठीक है। तो हमारी रिएक्शन बैलेंस है, साफ दिख रहा है रिएक्शन बैलेंस है। अब क्या चीज गिवन है तो वो आप देखो। तो भैया मुझे बताओ नाइट्रोजन के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, है ना, इसके बारे में हमारे पास कोई इंफॉर्मेशन ही नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, तो अच्छी बात है। हाइड्रोजन के बारे में इंफॉर्मेशन है, क्या इंफॉर्मेशन है हाइड्रोजन के बारे में जो आपको ये दे रखा है कि भैया पॉइंट वन ग्राम इसका दिया है, चलो यार पॉइंट वन ग्राम इसका दिया, और अमोनिया के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन पूछी है। आप ये चीज ध्यान में रखना कि भैया देखो दो रिएजेंट है, सिंगल रिएजेंट प्रॉब्लम नहीं है, ये दो रिएजेंट है, लेकिन इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में केवल एक ही रिएजेंट के बारे में, हाइड्रोजन के बारे में। अब तीसरा केस जो है ना वो ऐसा ही होगा। तीसरे केस में क्या होगा कि यहां पर इंफॉर्मेशन दो या दो से ज्यादा रिएजेंट होंगे और क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन भी आपको दो या दो से ज्यादा रिएजेंट के बारे में मिलेगी, है ना, कि भाई वहां पर जो इन दोनों के बारे में अगर इंफॉर्मेशन दे देगा तो ये थर्ड केस में जो वो चला जाएगा, जो कि जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इन तीनों में से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थर्ड केस ही है। तो यहां पर आप देखना क्या रिलेशन बनेगा, रिलेशन ये बनेगा एन, क्योंकि भैया वैसे तो रिलेशन जो ये बनेगा N N two is equal to N H two divide by three is equal to N N S three divide by कितना टू। इसको मैं पढ़ूंगा कैसे, इसको मैं ऐसे पढ़ूंगा भैया जी, देखो जरा कि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन तो इस बार क्या है, रिएक्टेंट है, तो भैया reacting mole of nitrogen divide by stoichiometric coefficient nitrogen का कितना है वन, ये इक्वल होगा भैया reacting mole of hydrogen divide by stoichiometric coefficient कितना है थ्री, ये इक्वल होगा formed mole of ammonia divide by stoichiometric coefficient कितना है टू है। क्लियर है बात, यही करना है। तो अब जो है वो आपको करना क्या है कि भैया जिसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रखी है, इसके बारे में दे रखी है, इसके बारे में पूछा है, इन दोनों को रखो, बाकी को क्या कर दो, हटा दो। तो N N S three divide by two, और मैंने आपको बोल रखा है कि जितनी भी कैलकुलेशन करेंगे वो हम मोल से ही करेंगे। तो यहाँ पर जो इसको पहले मैं मोल में कन्वर्ट कर लेता हूँ, तो मोल आ जाएगा given mass upon molar mass, point one by कितना हो गया, टू हो गया, खत्म बात। तो यहाँ पर जो है ये हो जाएगा point one by two into three, और दूसरी तरफ आया N N S three divide by कितना टू, ये कैंसिल हुआ, तो एन एस थ्री के मोल जो है ना वो निकल के आ गई जीरो पॉइंट वन डिवाइड बाई कितना थ्री, बोले तो वन बाई थर्टी। ये ही हमारा क्या है भैया यहाँ पर आंसर है, ठीक। तो ये कंडीशन है, आप जो है वो बस कि भाई सेकंड केस में, कि पहला केस तो क्या है सिंगल रिएजेंट प्रॉब्लम, कि एक ही रिएजेंट होगा, और सेकंड केस में आपको क्या करना है, तो सेकंड केस में जो है वो बस रिएजेंट तो एक से ज्यादा होंगे, लेकिन क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन जो है ना वो आपको एक ही रिएजेंट के बारे में दी हुई होगी, ठीक है। जैसे एक क्वेश्चन और ले लेते हैं इस पर, है ना। जैसे भैया एक क्वेश्चन है, इन द गिवन रिएक्शन, ठीक है, एक रिएक्शन आपको दी है, है ना, ये रिएक्शन दी है, ठीक है। If two moles of C two H four are used then calculate, then calculate, ठीक है। जैसे पहला आपको दे दिया, आपको क्या कैलकुलेट करना है, वॉल्यूम ऑफ ओ टू या रिक्वायर्ड required volume of O2 for complete combustion, complete combustion of 2 mole C2H4 at STP, है ना। दूसरा आपको ये दे दिया number of molecules of CO2 gas formed, CO2 gas formed in the reaction, ठीक है। फिर तीसरा आपको दे दिया कि वॉल्यूम ऑफ वाटर, है ना, एट STP इन ml, ठीक है। भैया जी ये कंडीशन है, है ना, volume of water formed, water formed, है ना, ये कंडीशन है कि आपको ये जो है वो तीनों क्वेश्चन जो है क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। अब भैया देखो जरा कि आसान सा काम है, आप तो जो है वो क्वेश्चन जैसा जैसा बोलता है वैसा वैसा करते जाओ, है ना। सबसे पहले रिएक्शन हमारी क्या है, रिएक्शन ये है C two H four gas three O two gas is converting into two C O two gas और two H two O liquid. ये रिएक्शन जो है वो एक आप देखो कि, अ, कंबशन की रिएक्शन है और इस रिएक्शन में क्या हो रहा है भैया, सी टू एच फोर का हम कंबशन करवा रहे हैं। तो कंबशन की रिएक्शन है, सी टू एच फोर का कंबशन करवा रहे हैं। गिवन क्या है, इंफॉर्मेशन किसके बारे में गिवन है आपको, दो मोल है ना सी टू एच फोर के हम काम में ले रहे हैं, तो इसके दो मोल गिवन है भैया, इसके बारे में भी पूछा है, इसके बारे में पूछा और आपको इसके बारे में भी पूछा गया है, ठीक है, तीनों के बारे में पूछा है। हम एक एक करके जो वो तीनों को सॉल्व करते हैं, मैं इधर लिख देता हूं। तो रिएक्शन ये थी C two H four gas three O two gas is converting into two C O two gas plus two H two O liquid, है ना। एक बार चेक कर लेते हैं, रिएक्शन हमारी जो है बैलेंस होनी चाहिए, मेरे ख्याल से बैलेंस है। इधर ऑक्सीजन छह हो गए, चार दो छह हो गए, हाइड्रोजन चार हो गए, कार्बन दो हो गए, ठीक है। तो गिवन ये था, गिवन ये था भैया इसके दो मोल थे और इसके बारे में पूछा, इसके बारे में भी पूछा और इसके बारे में भी पूछा। तो सबसे पहला काम वो रिलेशन लिखना, और वो रिलेशन क्या है, रिलेशन ये है कि reacting mole of C two H four divide by one, reacting mole of O two divide by three, ये इक्वल होगा formed mole of C O two divide by two, ये इक्वल होगा भैया formed mole of H two O divide by कितना, टू, ठीक है। ये हमारे पास रिलेशन। अब सबसे पहला काम, जैसे मान लो मुझे फोर, आपको किसके बारे में पूछा है सबसे पहले, आपको सबसे पहले पूछा है भैया ओ टू के बारे में, और वॉल्यूम पूछा है आपको दो मोल के कंबशन के लिए, तो फोर ओ टू। तो मैंने क्या कहा आपको, जिसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रखी है उसको रखो और जिसके बारे में पूछ रखी है उसको रखो। तो इंफॉर्मेशन दे रखी है सी टू एच फोर के बारे में और पूछ रखी है किसके बारे में, ओ टू के बारे में। तो रिलेशन कहता है N C two H four divide by one, N O two divide by कितना, थ्री, ये रिलेशन कहता है। तो यहां पर आप देखो N C two H four तो कितना है दो और ये one, N O two divide by कितना थ्री, तो ओ टू के कितने मोल काम में आएंगे भैया, छह मोल ओ टू के जो है वो काम में आएंगे इसके दो मोल के कंबशन के लिए। आप देख भी लो, इसके एक के लिए इसके तीन काम में आते हैं, तो दो के लिए कितने काम में आएंगे, छह काम में आएंगे। यही तो है स्टोइकियोमेट्री, है ना। और आपको तो वॉल्यूम पूछा है, तो वॉल्यूम भी पूछा है किस पर, एट एस टी पी। तो मैं क्या करूंगा भैया, ट्वेंटी टू पॉइंट फोर इंटू कितना कर दूं, छह कर दूं, है ना। तो चार दो, ये लो जी, ये हमारे पास जो इतना लीटर वॉल्यूम निकल के आ जाएगा। क्लियर है बात, है ना। और ठीक है, और फिर जो है वो सेकंड पर जो है वो किसका पूछा है, सेकंड पर जो है वो आपको पूछा है भैया देखो number of molecules of CO two, है ना, सी ओ टू के मॉलिक्यूल पूछे हैं। मैंने क्या कहा आपको, चाहे कुछ भी पूछे कैलकुलेशन तो हमेशा मोल की ही होगी। तो फोर सी ओ टू, तो जिसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रखी है, इसके बारे में दे रखी है, इसके बारे में पूछिए, इन दो को रखो बाकी को हटा दो। तो N C two H four divide by one, N C O two divide by कितना हो गया, टू हो गया। इसके दो मोल आपको जो है वो क्या करवाने हैं, रिएक्ट करवाने हैं। और तो सी ओ टू के कितने बनेंगे ये मुझे चेक करना है। तो भैया साहब दिख रहा है कितने मोल बनेंगे, चार मोल बनेंगे। स्टोइकियोमेट्री भी कहती है इसके एक मोल से इसके दो बनते हैं, तो इसके दो से कितने बनेंगे, चार बनेंगे। तो चार मोल इसके बन गए, तो मॉलिक्यूल कितने आ जाएंगे, तो मॉलिक्यूल्स जो वो निकल के आ जाएंगे कितने, फोर एन ए, ये लो जी, है ना। क्योंकि हमें पता है अच्छे से एक मोल में कितने होते हैं, एन ए होते हैं, तो चार मोल में कितने हो जाएंगे, चार एन ए हो जाएंगे। और तीसरा वाला जो है ना थर्ड केस, ये है भैया कैलकुलेशन करनी है हमें किसके लिए, फोर एच टू, है ना। अब ध्यान रखो एच टू ओ लिक्विड है, लेकिन पहले तो हम मोल कैलकुलेट कर लेते कितने मोल बनेंगे। तो जिसके बारे में दे रखी है उसको रखो और जिसके बारे में पूछ रखा उसको रखो। तो रिलेशन आएगा N C two H four divide by one, N H two divide by कितना, टू। इसके दो मोल रिएक्ट करवाना चाहता है तो एच टू ओ के मोल आ गए भैया कितने, चार। ये लो जी, वाटर के मोल बनेंगे कितने, चार। अब आपको वॉल्यूम पूछा है, इसका ध्यान में रखना कि भैया वॉल्यूम जो है ना ये आपको पूछा है, और वॉल्यूम निकालने का तरीका वैसे तो हम क्या करते हैं ट्वेंटी टू पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करते हैं, लेकिन भैया वो केवल और केवल गैस के लिए है। यहां पर वाटर का वॉल्यूम पूछा है और देखो वाटर किसमें है, लिक्विड में है। आप देखो वाटर, वाटर जो वो लिक्विड फॉर्म में है, रिएक्शन में वाटर लिक्विड फॉर्म में दे रखा है, तो यहां पर वाटर के लिए आप ट्वेंटी टू पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई नहीं करोगे। यहां तो जो है वो गैस थी, O2 तो क्या है गैस, गैस के लिए एसटीपी पर ट्वेंटी टू पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, लेकिन भैया वाटर जो है वो लिक्विड फॉर्म में है और अब आप ट्वेंटी टू पॉइंट फोर से इसको मल्टीप्लाई नहीं करोगे, ठीक है, लिक्विड फॉर्म के लिए। तो फिर कैसे करें, तो मोल आ गया ना अपने पास, तो एक काम करते हैं, जब भी ऐसी कंडीशन आए तो आप डेंसिटी का सहारा लोगे। आप डेंसिटी से क्या करोगे, वॉल्यूम कैलकुलेट करोगे। मैं पहले एक काम कर रहा हूं, मास निकाल रहा हूं इसका, है ना। तो मास आ जाएगा भैया चार इंटू एक मोल का मास कितना होता है, अट्ठारह होता है, एक मोल का मास अट्ठारह ग्राम होता है। वही बात, एक मोल का मास का मतलब क्या होता है कि भैया मोलर मास के इक्वल, ठीक है। तो ये आ गया भैया 72 ग्राम, ये लो जी, है ना। तो 72 ग्राम जो है वो अपने पास वाटर बनेगा। और डेंसिटी ऑफ एच टू ओ, ये मैंने आपको पहले बता रखा, हमेशा कितना लेना है, एक ग्राम पर एम एल आपको लेना है, यानी कि वाटर के एक ग्राम का वॉल्यूम जो है वो कितना होता है, एक एम एल होता है। तो 72 ग्राम का वॉल्यूम कितना आएगा, तो वॉल्यूम जो है वो वाटर का आएगा हमारे पास कितना, 72 एम एल, ये लो जी, ये है कंडीशन, ठीक है ना। तो ये इस तरीके के क्वेश्चन जो है यहाँ से पूछे जाते हैं, सेम टू सेम, बिल्कुल पहले केस के जैसा ही केस है, सेकंड केस अलग नहीं है पहले केस से, बिल्कुल पहले केस के जैसा ही केस है। और जो है वो अब हम बात करेंगे भैया जी अपने थर्ड केस की तरफ चलते हैं। थर्ड केस जो है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, केस थर्ड, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाँ तो देखो जरा कि केस थर्ड क्या है। मैंने कहा केस थर्ड इनमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट केस है। तो अब क्या होगा ना कि हमारे पास जो रिएजेंट है वो तो क्या होंगे, एक से ज्यादा होंगे, और पहले वाले में जो वो इंफॉर्मेशन केवल एक के बारे में थी, अब यहां पर इंफॉर्मेशन भी एक से ज्यादा रिएजेंट के बारे में होगी। तो ये मैं जो है वो यहां लिख देता हूं कि, अ, if more than one, more than one reagents are present and information is also given about more than one reagent, ठीक है। तो भैया ये हमारे पास जो है वो थर्ड केस है कि भाई एक से ज्यादा तो रिएजेंट होंगे और इंफॉर्मेशन भी आपके पास जो एक से ज्यादा रिएजेंट के बारे में क्या होगी, गिवन होगी। अब ये जो केस है ना, यहां आपको ये ध्यान में रखना है, this will be the case of limiting reagent, है ना। तो ये है भैया, यहां पर हम बात करेंगे this will be the case of limiting reagent. और बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, आप जो है वो आप पहले के एग्जाम या प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो है वो उठा के देख लेना। भैया जी ये जो पॉइंट है ना, ये जो पॉइंट है, है ना, यहाँ से खूब सारे क्वेश्चन जो है बार-बार जो कई एग्जाम में जो आए हैं और बहुत बार जो है यहाँ से क्वेश्चंस जो है पूछे गए हैं कि लिमिटिंग रिएजेंट का जो कंसेप्ट है बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, बहुत ज्यादा बार जो है यहाँ से क्वेश्चन आए हैं। और आप ये मान के चलो कि अगर स्टोइकियोमेट्री से रिलेटेड क्वेश्चन आता है कभी भी तो यहाँ से इस कंसेप्ट के पूछे जाने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं, यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस सबसे ज्यादा बनेंगे। तो अब ये क्या है, है ना, तो सबसे पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि, कि यार ये लिमिटिंग रिएजेंट क्या होता है, ठीक है ना। तो लिमिटिंग रिएजेंट, लिमिटिंग रिएजेंट, ठीक भैया जी। देखो इसको शॉर्ट में हम बोलेंगे एल आर, है ना, कि भाई ये केस को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं ये तो बात की बात है, लेकिन पहले आप ये समझो कि लिमिटिंग रिएजेंट क्या है। ये जो एल आर है, है ना, किसको बोलते हैं हम, तो जो रिएजेंट लिमिट में है उसको हम क्या बोलते हैं, लिमिटिंग रिएजेंट। अब लिमिट में होने का मतलब क्या है, लिमिट में होने का मतलब यहां पर यह है कि भैया किसी भी केमिकल रिएक्शन में वो रिएजेंट जो पहले खत्म हो जाए, है ना, उसी को हम क्या बोलेंगे, लिमिटिंग रिएजेंट बोलेंगे कि the reagent which consume first during the reaction, जो रिएक्शन में पहले खत्म हो जाए उसको हम क्या बोलेंगे, लिमिटिंग रिएजेंट बोलेंगे। तो यहां पर मैं लिख देता हूं कि the reagent which consumed first in the chemical reaction, in the chemical reaction is called limiting reagent, limiting reagent. तो भैया वो रिएजेंट जो कि रिएक्शन में पहले कंज्यूम होता है उसको हम क्या बोलते हैं, लिमिटिंग रिएजेंट बोलते हैं। और लिमिटिंग रिएजेंट जो होगा ना, आपको ये ध्यान में रखना कि पहले खत्म होगा और किसी रिएक्शन में प्रोडक्ट का कितना अमाउंट बनेगा या जो दूसरा रिएजेंट है, है ना, उसका कितना अमाउंट कंज्यूम होगा। देखो एक तो होता है लिमिटिंग रिएजेंट, एक होता है एक्सेसिव रिएजेंट। तो लिमिटिंग रिएजेंट का मतलब तो ये होता है कि वो रिएजेंट जो रिएक्शन में पहले खत्म होता है। दूसरा एक्सेसिव रिएजेंट, एक्सेसिव रिएजेंट का मतलब ये होता है कि वो रिएजेंट जो रिएक्शन में बच जाएगा, जब रिएक्शन पूरी हो जाएगी तो एक्सेसिव रिएजेंट तो बच जाता है और लिमिटिंग रिएजेंट क्या हो जाता है, कंप्लीटली पूरा खत्म हो जाता है। तो यहां पर जो है वो अपने पास अगला पॉइंट ये है कि भाई किसी भी रिएक्शन में प्रोडक्ट का कितना अमाउंट बनेगा, ये चीज किससे डिटरमाइन होगी, ये लिमिटिंग रिएजेंट ही डिसाइड करेगा कि भैया प्रोडक्ट कितना बनेगा। कैसे, अभी एग्जांपल से मैं समझाऊंगा कि the amount of product, the amount of product will be decided, will be decided by the amount of, amount of limiting reagent. तो भैया जो प्रोडक्ट का अमाउंट है ना वो किससे डिसाइड होगा, वो लिमिटिंग रिएजेंट से ही डिसाइड होगा। क्लियर है बात? अब कैसे क्या है तो ये समझने से पहले हम एक बार और जो हो एक छोटा सा पॉइंट है एक्सेसिव रिएजेंट, हम वो भी जो है पहले पढ़ लेंगे, इसके बाद में हम इस पर आते हैं। तो next is excessive, excessive reagent, है ना, ई आर, एक्सेसिव रिएजेंट। तो यार एक्सेसिव रिएजेंट जो है देखो क्या होता है, ई आर क्या होता है, तो आपको ये ध्यान में रखना कि वो रिएजेंट जो रिएक्शन के लास्ट में क्या हो जाता है, बच जाता है, ठीक है ना, द रिएजेंट है ना, the reagent which left after the reaction is called, is called excessive reagent, excessive reagent, है ना। जो बच जाएगा उसको हम क्या बोलेंगे, एक्सेसिव रिएजेंट बोलेंगे। अभी मैंने आपको कहा कि भाई प्रोडक्ट का कितना अमाउंट बनेगा ये चीज किस पर डिपेंड करती है, ये चीज डिपेंड करती है लिमिटिंग रिएजेंट पर, कि हमारा लिमिटिंग रिएजेंट जो है ना वो कितना है, या लिमिटिंग रिएजेंट के अकॉर्डिंग ही हम क्या करवाएँगे, रिएक्शन करवाएँगे। जैसे मान लो रिएक्शन ये है अपने पास N two plus three H two is converting into two N S three, है ना। मैं कहता हूं कि मान लो लिमिटिंग रिएजेंट यहां पर है ये नाइट्रोजन। कैसे चेक करते हैं limiting reagent? Limiting reagent check करने का अपने आप में एक तरीका होता है। हम केवल अमाउंट देख के या केवल मोल देख के, केवल मास देख के, केवल वॉल्यूम देख के जो डायरेक्टली ये नहीं बता सकते कि भाई इसके मोल अगर कम है तो ये लिमिटिंग रिएजेंट हो गया, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। जैसे मान लो इसके, अ, जो है वो आपको दे दिए, इसके दो मोल दे दिए, इसके चार मोल दे दिए, और जो है वो मैं डायरेक्टली बोल दूँ कि यार ये दो मोल है, इसके चार मोल है, तो इसके मोल कम है, ये लिमिटिंग रिएजेंट हो गया, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। ये लिमिटिंग रिएजेंट है, यहाँ पर हाइड्रोजन जो है वो लिमिटिंग रिएजेंट है कि इसके चार मोल है लेकिन फिर भी ये लिमिटिंग रिएजेंट है। ये ध्यान में रखना कि कभी केवल मोल देख के या केवल मास देख के कि इसका मास दे दिया, इसका मास दे दिया, केवल मास देख के या वॉल्यूम देख के डायरेक्टली कभी भी नहीं बताना है कि जिसके मोल कम है वो लिमिटिंग रिएजेंट, ऐसा कहना बिल्कुल भी गलत है, क्योंकि लिमिटिंग रिएजेंट जो है इस पर भी डिपेंड करता है कि इनका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट क्या है, ठीक है। तो मान लो कि हमारे पास जो है वो कोई रिएक्शन है, इसमें नाइट्रोजन लिमिटिंग रिएजेंट है। मैंने कहा ना कि भैया प्रोडक्ट कितना बनेगा, जैसे इस रिएक्शन में एन एस थ्री का कितना अमाउंट बनेगा, प्रोडक्ट कितना बनेगा, ये चीज डिपेंड करेगी किस पर, ये चीज डिपेंड करेगी नाइट्रोजन पर, लिमिटिंग रिएजेंट पर डिपेंड करेगी कि मान लो ये अगर पूरा रिएक्शन खत्म हो गया, लिमिटिंग रिएजेंट का मतलब जो पहले खत्म हो गया, तो नाइट्रोजन अगर रिएक्शन में पूरा खत्म हो गया, पहले खत्म हो गया, नाइट्रोजन पूरा खत्म हो गया, पहले खत्म हो गया, तो हाइड्रोजन जो है ना अकेला थोड़ी ना अमोनिया बना देगा, हाइड्रोजन को तो अमोनिया बनाने के लिए नाइट्रोजन चाहिए, तो अगर अमोनिया बनाना है तो नाइट्रोजन पहले खत्म हो गया तो भैया ये बच जाएगा लास्ट में, रिएक्शन पूरी हो जाएगी, और जो बच जाएगा वो क्या हो जाएगा, एक्सेसिव रिएजेंट हो जाएगा, है ना। तो रिएक्शन कंप्लीट, जैसे ही लिमिटिंग रिएजेंट खत्म होता है रिएक्शन में, लिमिटिंग रिएजेंट वो जो पहले खत्म हुआ, और जैसे ही लिमिटिंग रिएजेंट खत्म हुआ रिएक्शन स्टॉप हो गई, रिएक्शन रुक गई। तो इसका मतलब अमोनिया का कितना बनेगा ये चीज कौन डिसाइड करेगा, लिमिटिंग रिएजेंट ही डिसाइड करता है, एक्सेसिव रिएजेंट का इसमें कोई रोल नहीं होता। तो आपको क्या करना है, आपको ध्यान क्या रखना, आपको ध्यान ये रखना है कि भैया जी किसी भी रिएक्शन में अगर ये थर्ड केस बन रहा है तो आपको क्या करना है, आपको काम ये करना है कि भैया जितनी भी कैलकुलेशन हम करेंगे वो सारी की सारी किसके अकॉर्डिंग करेंगे, इस लिमिटिंग रिएजेंट के अकॉर्डिंग ही हम कैलकुलेशन करेंगे। सारी कैलकुलेशन जो है ना वो किसके अकॉर्डिंग होगी मेरे भाई, लिमिटिंग रिएजेंट के अकॉर्डिंग ही होगी, ठीक है। कि भाई उसको जो रेफरेंस लेके बाद में जो हमें क्या करनी है, सारी कैलकुलेशन करनी है। कैसे अभी समझेंगे, लेकिन सबसे जरूरी सवाल कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा लिमिटिंग रिएजेंट है, तो इसके लिए आप देखो जरा कि एक रिएक्शन है हमारे पास, मान लो ए ए plus B B is converting into C C और ये डी, ये कोई रिएक्शन है। अब देखो जी कि आपको ये चीज गिवन है, गिवन ये है कि इसके एक्स मोल है और इसके वाई मोल है, टी बराबर जीरो पर ये आपको गिवन है कि ए के एक्स मोल थे और बी के कितने थे, वाई मोल थे, ये आपको गिवन है। और ध्यान में रखना कि अगर मोल नहीं दिए हैं तो आपको तो क्या करना है, सारी कैलकुलेशन किससे करनी है, मोल से ही करनी है। हम तो सारी कैलकुलेशन हमेशा किससे करते हैं, मोल से ही कैलकुलेशन करते हैं। तो अगर मोल नहीं दिया है तो आप जो भी दे रखा है उसको सबसे पहले क्या करोगे, मोल में कन्वर्ट करोगे, और मोल में कन्वर्ट करने के बाद ही आगे आप चलोगे। क्लियर है बात? तो भैया ये हमारे पास कंडीशन है कि इसके एक्स मोल है, इसके वाई मोल है। अब आप क्या करोगे भैया, सबसे पहले आपको क्या करना है, लिमिटिंग रिएजेंट अगर प्रिडिक्ट करना है तो उसके लिए जो भी गिवन मोल है, एक रेशियो हम निकालेंगे, given mole divide by stoichiometric coefficient. ये रेशियो आपको निकालना है कि गिवन मोल, इसके मोल कितने एक्स और स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है ए, और इसके मोल कितने वाई और इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है बी। ठीक है, तो मोल अपॉन स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, ये रेशियो आपको क्या करना है, निकालना है। ठीक है, और ये रेशियो जैसे ही आप निकालोगे तो अब देखो यहाँ पर कई कंडीशन बनती है। मैं ये कहता हूं कि अगर x बाई ए की वैल्यू जो है वो कम है y बाई बी से, कि ये रेशियो जिसके लिए कम आएगा ना वो ही लिमिटिंग रिएजेंट है। तो अगर यहां पर x बाई ए की वैल्यू कम आ रही है तो मैं बोलूंगा in this case, in this case A is L R, A will be limiting reagent. जो ए है वो लिमिटिंग रिएजेंट होगा, ए पूरा खत्म हो जाएगा। कहने का मतलब अब जितनी भी कैलकुलेशंस आप करोगे ना वो किसके अकॉर्डिंग होगी, वो ए के अकॉर्डिंग होगी, है ना। फिर अगर मैं ये कहूंगा कि भैया x by A is greater than y by B, अगर ऐसा आ रहा है y बाई बी की वैल्यू कम है तो यहां पर कंडीशन ऐसी आएगी कि b is limiting reagent. ठीक है, तो जो बी है ना वो क्या है, वो लिमिटिंग रिएजेंट है। कहने का मतलब बी पूरा खत्म हो जाएगा, ए बच जाएगा। इस केस में जो है मैं बोलूंगा भैया A is L R, B is E R. B जो होगा वो एक्सेसिव रिएजेंट होगा, कहने का मतलब बी लास्ट में बच जाएगा, बी, बी का कुछ अमाउंट तो खत्म होगा। जैसे आपने जो यहां पर बी के टोटल कितने ले रखे हैं, वाई ले रखे हैं ना, तो वाई में से कुछ तो खत्म हो गए और बाकी जो वो क्या हो गए, बच गए। तो बी एक्सेसिव रिएजेंट हो जाएगा, ए लिमिटिंग रिएजेंट हो जाएगा। अगर एक्स बाई ए की वैल्यू ज्यादा वाई बाई बी से, तो बी जो है वो लिमिटिंग रिएजेंट हो जाएगा और ए इज एक्सेसिव रिएजेंट हो जाएगा, है ना, ये कंडीशन है। और अगर कंडीशन ऐसी आ गई X by A is equal to Y by B, अगर ये कंडीशन आ गई ना तो भैया इस केस में आप देखो अगर दोनों का रेशियो बराबर है तो A and B, A and B both are, both are L R, कि भैया दोनों के दोनों ही लिमिटिंग रिएजेंट होंगे। कहने का मतलब इस रिएक्शन में लास्ट में दोनों के दोनों क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। ए भी खत्म हो गया और बी भी क्या हो गया, खत्म हो गया, है ना, कोई भी नहीं बचेगा। तो आप कैलकुलेशन जो है चाहे ए के अकॉर्डिंग करो चाहे बी के अकॉर्डिंग करो, किसी के अकॉर्डिंग भी कैलकुलेशन करो, आंसर दोनों में क्या आना है, सेम ही आना है। तो ये हमारे पास लिमिटिंग रिएजेंट की कंडीशन है। ठीक है, अब इसी को जो है वो हम क्या करेंगे, एक तरीके से जो धीरे धीरे इसको हम अप्लाई करना सीखेंगे। एक क्वेश्चन से जो है वो अपनी बात स्टार्ट करता हूं। जैसे अभी हमने जो कंडीशन ली थी है ना, जो, अ, एग्जाम्पल लिया था वही एग्जाम्पल दोबारा ले रहा हूं कि भैया two moles of N two and four moles and four moles of H two are taken in a container to form, to form ammonia by Haber's process, Haber's process. Then find, ठीक है, पहला आपको ये दे दिया विच इज एल आर, दूसरा आपको दे दिया calculate the left mass of E R, ठीक है, और तीसरा आपको दे दिया calculate the volume of ammonia formed at S T P, ठीक है। ये क्वेश्चन है, है ना। आपको जो इसमें सारी चीजें बतानी है, आपको बताना कि लिमिटिंग रिएजेंट कौन है, वो तो वैसे भी बताना ही पड़ेगा। अब आप देखो जरा कंडीशन क्या है। सबसे पहले तो यहां पर जो है एक वर्ड आया हैबर प्रोसेस, ये ध्यान में रखना है। और कई बार जो केवल हैबर प्रोसेस ही लिखा होता है, बार बार अगर कहीं हैबर प्रोसेस का नाम आ जाए तो समझ जाना हैबर प्रोसेस का मतलब ये रिएक्शन है N two plus three H two और टू एन एच थ्री, इस रिएक्शन को ही क्या बोलते हैं भैया, हैबर प्रोसेस बोलते हैं, ठीक है। ये हमारे पास रिएक्शन है और इस रिएक्शन में जो हमें क्या करना होता है, अमोनिया बनाना होता है। अब देखो क्या गिवन है, आप सबसे पहले वो देखो। गिवन ये है कि भैया दो मोल तो नाइट्रोजन के हैं, इसके दो मोल है, है ना, और हाइड्रोजन के कितने हैं, इसके हैं भैया चार मोल है, ठीक। और ध्यान में रखना अगर ये मोल नहीं गिवन है, कुछ और गिवन है, मोल की जगह मास गिवन है या मॉलिक्यूल गिवन है या वॉल्यूम गिवन है, कुछ भी गिवन है इसकी जगह, तो आप सबसे पहले क्या करोगे, उसको मोल में ही कैलकुलेट करोगे, है ना, उसको मोल में कन्वर्ट करोगे, क्योंकि हमारी सारी कैलकुलेशन जो किसके अकॉर्डिंग होती है, नंबर ऑफ मोल्स के अकॉर्डिंग होती है, है ना। तो ये कंडीशन है। अब सबसे पहले हम एक काम करते हैं, given mole upon stoichiometric coefficient ये करते हैं कि आप कहोगे सर हमें कैसे पता चलेगा कि पहला केस लगाना है कि दूसरा या तीसरा केस लगाना है। तो भैया सीधा सा काम है कि पहला केस था केवल एक सिंगल रिएजेंट था, तो एक सिंगल रिएजेंट तो नहीं है, दो रिएजेंट है। दूसरा था सिंगल रिएजेंट था, इंफॉर्मेशन केवल एक के बारे में थी। अब जो दोनों के बारे में कुछ ना कुछ जानकारी आपको दी हुई है कि दोनों के मोल दिए हुए हैं, दोनों का मास दिया हुआ है, एक के मोल एक का मास दिया हुआ है ना, तो दोनों के बारे में आपको कुछ ना कुछ जानकारी जो है वो क्वेश्चन में दे रखी है। ये कंडीशन है। तो इसका मतलब थर्ड केस है, यानी कि लिमिटिंग रिएजेंट का आपको पहले पता करना पड़ेगा या लिमिटिंग रिएजेंट के बारे में आपको पहले बताना पड़ेगा। तो यहां पर जो है वो मोल अपॉन स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है, वन, तो इसका तो आया कितना टू, और यहाँ पर मोल अपॉन स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है 3, तो इसका आया कितना 1.33। और मैंने क्या कहा आपको कि इस रेशियो में से जो रेशियो कम होगा वो लिमिटिंग रिएजेंट होगा, और कम कौन है, कम ये वाला है, तो मतलब ये है कि हाइड्रोजन जो है ना H2 is limiting reagent, यहाँ हाइड्रोजन लिमिटिंग रिएजेंट है। तो मैंने आपको जो कहा कि केवल मोल देख के हम कभी नहीं बता सकते कि कौन सा लिमिटिंग रिएजेंट है, कि हम मोल देख के ये चीज डिसाइड नहीं करेंगे कि भैया इसके मोल कम है तो ये लिमिटिंग रिएजेंट कर दो, क्योंकि जो लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट है ना वो इस स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट पर भी क्या करता है, डिपेंड करता है। यानी इस रिएक्शन में हाइड्रोजन जो है ना वो पूरा खत्म हो जाएगा, और जैसे ही हाइड्रोजन खत्म हुआ, हाइड्रोजन खत्म होते ही रिएक्शन बंद हो गई, तो भैया जी अमोनिया का कितना बनेगा ये चीज कौन डिसाइड करेगा, ये हाइड्रोजन ही डिसाइड करेगा। कहने का मतलब हमने हाइड्रोजन के 4 मोल ले रखे थे ना, हाइड्रोजन के 4 के 4 जो पूरे क्या हो गए, खत्म हो गए। तो अब मैं ये चेक कर लेता हूं कि भैया पहले अमोनिया के कितने बनेंगे, है ना, पहले हम ये चेक कर लेते हैं, पहले तीसरे क्वेश्चन का आंसर कर लेंगे। ये तो पहले का आंसर आ गया, पहले का आंसर आ गया कि कौन सा लिमिटिंग रिएजेंट है। अब मैं तीसरे का आंसर जो है यहाँ लिख रहा हूं, थर्ड, ठीक है। आपको ये बोल रहा है कि calculate the volume of NH3 formed at STP, STP पर NH3 का कितना वॉल्यूम बनेगा। तो भैया एक काम करते हैं, वही रिलेशन क्या कहता है, N N two divide by one, N H two divide by कितना three is equal to N N S three divide by कितना टू, है ना। एन एन टू का मतलब क्या है, वही reacting mole of N two divide by one, reacting mole of hydrogen divide by three और formed mole of N S three divide by two, जिसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रखी है उसको रखो और जिसके बारे में पूछिए उसको रखो। तो N H two by three is equal to N N S three by two. ये लो जी, आपको हाइड्रोजन के बारे में इंफॉर्मेशन दे रखी है, है ना। अब इंफॉर्मेशन तो नाइट्रोजन के बारे में भी है, लेकिन भैया नाइट्रोजन जो है ना ये तो है N two is excessive reagent, और कैलकुलेशन होगी किसके अकॉर्डिंग, लिमिटिंग रिएजेंट के अकॉर्डिंग, क्योंकि लिमिटिंग रिएजेंट पहले खत्म होगा ना तो सारी की सारी अमोनिया का जितना भी अमाउंट बनेगा वो हाइड्रोजन ही डिसाइड करेगा। तो इसलिए मैंने हाइड्रोजन को रखा और अमोनिया को रखा। तो हाइड्रोजन के कितने मोल रिएक्ट करवाने भैया, चार के चार पूरे मोल हाइड्रोजन के हमने रिएक्ट करवा दिए। तो यहां से एन एच थ्री के मोल आ गए मेरे पास कितने, एट बाय थ्री, और भैया एन एच थ्री के मोल आ गए तो वॉल्यूम भी आ जाएगा, वॉल्यूम एट एसटीपी। हमें पता है एक मोल का वॉल्यूम होता है कितना, 22.4, तो मल्टीप्लाई बाय 22.4 लीटर, ये ही हमारा क्या है आंसर है। सिंपल सा काम है, हो गया काम। फिर आगे देखो जरा, आगे नेक्स्ट जो पॉइंट है ना अपने पास वो ये है कि यार एक्सेसिव रिएजेंट का जो है ना वो कितना अमाउंट जो है बच जाएगा, कितना मास बच जाएगा। अब आप समझो जरा इसको कि यार हमने नाइट्रोजन के दो मोल लिए थे, अब दो के दो पूरे काम में नहीं आए हैं, दो में से कुछ काम में आएंगे और कुछ क्या हो जाएंगे, बच जाएंगे। दो में से कुछ तो काम में आ जाएंगे और कुछ क्या हो जाएंगे, बच जाएंगे। तो हमें पता ये करना है कि दो में से कितने काम में आएंगे और कितने बच जाएंगे। तो भैया देखो यही रिलेशन हम काम में लेंगे। ये रिलेशन क्या कहता है कि भैया ये क्या है, रिएक्टिंग मोल ऑफ एन टू, और ये क्या है, ये है भैया रिएक्टिंग मोल ऑफ एच टू। तो हाइड्रोजन के तो चार के चार पूरे खत्म हो गए, लेकिन अम्मो-, नाइट्रोजन के जो है ना वो अब इस दो से हमें कोई लेना देना नहीं है, ध्यान रखना।
मुझे यह पता करना इसके चार के साथ इसके कितने रिएक्ट करेंगे, इसके चार के साथ इसके दो रिएक्ट नहीं करेंगे, दो में से तो कुछ बच जाएँगे, दो तो हमने लिए थे, हमें यह पता करना कि रिएक्ट कितने करेंगे। तो रिएक्ट कितने करेंगे, तो ये क्या है, ये रिएक्टिंग मोल ही है कि इसके चार के साथ इसके कितने मोल रिएक्ट करेंगे। तो भैया मेरे पास कंडीशन ऐसी है, रिलेशन ये आया N N two by one equal to N H two by कितना थ्री, है ना, और एन एन टू मुझे निकालना है, हाइड्रोजन के कितने फोर बाई थ्री पूरे रिएक्शन करवाने हैं। फोर बाई थ्री जो है वो मतलब ये है कि हाइड्रोजन के तो जो है वो चार के चार पूरे रिएक्शन करवा दिए, तो हाइड्रोजन के चार के साथ नाइट्रोजन के केवल फोर बाई थ्री मोल ही रिएक्ट करेंगे। कहने का मतलब एक पॉइंट तीन तीन मोल ही रिएक्शन जो है वो करेगा, एक पॉइंट तीन तीन मोल ही रिएक्शन करेगा भैया, और बाकी जो मोल है ना बच जाएँगे। तो मैं बोलूंगा left moles, left moles of N two, मैंने इनिशियली लिए कितने थे, दो, और दो में से जो चले कितने गए भैया जी, दो में से जो है वो चले गए एक पॉइंट तीन तीन, ठीक है। तो एक पॉइंट तीन तीन चले गए, तो मेरे पास जो है वो बचे कितने, पॉइंट छः सात बच गए क्या, है ना। तो जो है वो zero point six seven mole जो है वो मेरे पास इसके बच गए। और भैया जी पॉइंट सिक्स सेवन मोल जो है वो अगर बच गए तो आप देखो जरा कि आपको क्या पूछा, आपको तो मास ही पूछा है ना कि भाई calculate the left mass of N two, तो mass, left mass, left mass of N two, तो नाइट्रोजन का पॉइंट सिक्स सेवन इंटू कितना कर दो, ट्वेंटी एट ग्राम, ये लो जी इतना मास जो है वो नाइट्रोजन का क्या हो जाएगा, बच जाएगा। ये हमारे पास कंडीशन है। आई होप मेरी बातें आपके समझ में आ गई होगी अच्छे से, ठीक है। तो ये हुई भैया एक बात और। फिर देखना जरा कि इसी पर जो है वो हम एक क्वेश्चन जो है वो और लेते हैं, है ना, कि जैसे सीधा सा काम है, कोई जो है वो मुश्किल काम नहीं है, है ना। आप तो बस कंसेप्ट को समझते जाओ और आगे से आगे जो चलते जाओ। आगे चल के हम मिक्स क्वेश्चन भी करेंगे। मिक्स क्वेश्चन का मतलब ये है कि भाई इस तरह के क्वेश्चन जिनमें आपको खुद को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि केस कौन सा है, कि ये फर्स्ट केस से, अ, क्वेश्चन सॉल्व होगा कि सेकंड से होगा कि थर्ड से होगा, है ना। आपको कौन सा केस लगाना तो वो भी आपको चेक करना पड़ेगा। तो जैसे मान लो क्वेश्चन है हमारे पास कि एक रिएक्शन दे दी मैंने आपको, मैग्नीशियम है, हाफ ओ टू है, is converting into M G O, है ना, ये कोई रिएक्शन है। और आपको बोला है कि if initially 2.4 gram of magnesium and 3.2 gram of O two was taken, was taken, then calculate the amount या then calculate the maximum mass, maximum mass of MgO which can be obtained by the reaction, है ना। फिर आपको बोल दिया also calculate, also calculate the left mass of excessive reagent, ठीक है। ये हमारे पास कंडीशन है। आपको ये भी बताना है कि जो एक्सेसिव रिएजेंट है उसका कितना मास जो है वो बचेगा। तो बहुत ही सीधा सा काम, जैसा अभी हमने किया था बिल्कुल वैसा ही काम करना है। रिएक्शन हमारे पास है, ये मैग्नीशियम है, ये है जी half O two is converting into M G O. Reaction balance होनी चाहिए जो कि है। क्या दे रखा है वो मैं चेक कर लेता हूँ, केस को आपको ही आइडेंटिफाई करना है। तो भैया मैग्नीशियम के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे रखी है 2.4 ग्राम और इसके बारे में 3.2 ग्राम। तो सबसे पहला काम है कि मोल के अलावा कोई भी इंफॉर्मेशन आपको किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन दे रखी है, हम उसको सबसे पहले किसमें कन्वर्ट करेंगे, मोल में कन्वर्ट करेंगे। तो मोल, तो मोल निकालने का तरीका given mass upon atomic mass, magnesium का कितना 24, इसका 0.1, इसका three by two upon three by two, three point two upon thirty two है ये, है ना। तो ये आया भैया अपने पास, तो ये आ गया कितना 0.1। आप देखो दोनों के मोल्स इक्वल है। अब मोल इक्वल है, लेकिन इक्वल होने का मतलब ये नहीं कि दोनों के दोनों लिमिटिंग रिएजेंट है। वही बात कि हमें तो क्या करना है, mole divide by stoichiometric coefficient, हमें तो ये रेशियो निकालना है। और ये रेशियो निकालने के लिए पॉइंट वन बाई वन करूंगा, ये पॉइंट वन बाय यहां पर कितना वन बाय टू, टू कहां जाएगा, ऊपर जाएगा। तो ये आया भैया जी पॉइंट वन, है ना, ये तो आया पॉइंट वन और ये हमारे पास आया पॉइंट टू। ये कंडीशन है, एक पॉइंट वन आया, दूसरा कितना पॉइंट टू आया। जो रेशियो कम होगा वो लिमिटिंग रिएजेंट है। अब कम कौन सा है, तो कम यहां पर है भैया मैग्नीशियम वाला, दिस इज लिमिटिंग रिएजेंट, ये लिमिटिंग रिएजेंट है, ठीक है। और ये लिमिटिंग रिएजेंट है तो अब इसी के अकॉर्डिंग कैलकुलेशन होगी। कहने का मतलब ये तो एक्सेसिव रिएजेंट हो गया, ये तो रिएक्शन में बच जाएगा और ये जो है वो एक तरीके से पूरा खत्म हो जाएगा। तो अब क्या करेंगे, अब जो है हम चेक कर लेते हैं कि मैग्नीशियम ऑक्साइड का पहले कितना बनेगा। तो आप देखो रिएक्शन ये है हमारे पास, M G plus half O two is converting into M G O, है ना। और मोल जो है वो इनके कितने कितने आ गए, ये पॉइंट वन आ गया, इसका भी पॉइंट वन, ये लिमिटिंग रिएजेंट है, ये एक्सेसिव रिएजेंट है, तो सारा का सारा काम जो है वो किसके अकॉर्डिंग होगा, मैग्नीशियम के अकॉर्डिंग होगा। तो मैं क्या बोलूंगा यहाँ पर N M G by one equal to N M G O divide by कितना वन। तो मैग्नीशियम का पॉइंट एक था, पॉइंट एक का एक पूरा खत्म हो गया। तो यहां पर मैग्नीशियम ऑक्साइड के कितने मोल बनेंगे भैया, पॉइंट एक मोल ही इसके बनेंगे, ठीक है। तो मास आपसे पूछा है तो मास के लिए इसको जो मल्टीप्लाई कर दो, आप किससे मल्टीप्लाई करोगे, इसके मोलर मास से। मैग्नीशियम का कितना होता है चौबीस, ऑक्सीजन का कितना होता है सोलह, सोलह और चौबीस कितना चालीस। तो भैया चार ग्राम मास आप जो है बना सकते हो मैग्नीशियम ऑक्साइड का, है ना। फिर भैया जी आपको यह पता करना है कि ओ टू यानी एक्सेसिव रिएजेंट का कितना बच जाएगा।
तो हम यहाँ पर यह पता कर लेते हैं, देखो पॉइंट वन तो हमने लिया था, पॉइंट वन का पॉइंट वन पूरा खत्म नहीं होगा, पॉइंट वन में से कुछ खत्म हो जाएगा और कुछ बच जाएगा। तो मैं ये पता कर लेता हूं कि पॉइंट वन में से जो है वो कितना काम में आया, है ना। तो रिलेशन क्या कहता है, N M G reacting mole of magnesium divide by one, reacting mole of O two divide by one by two कहाँ जाएगा, ऊपर, स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट जो वो नीचे आता है ना। और इसका पॉइंट वन पूरा मुझे रिएक्ट करवाना है, तो ये point one equal to N O two into two, तो एन ओ टू जो है ये हमारे पास आ जाएगा पॉइंट वन बाय टू। कहने का मतलब आपने जितना भी इनिशियल में लिया था ना, जितना भी लिया था, कितना लिया था, पॉइंट वन लिया था, तो पॉइंट वन का आधा जो है वो क्या होगा, खत्म होगा, बाकी जो है वो बच जाएगा। तो मैं बोलूंगा एन लेफ्ट, है ना, कि भाई इसके कितने मोल बचेंगे, left moles, left moles of, ठीक है, लेफ्ट मोल्स ऑफ O two. तो इसके कितने मोल बच जाएंगे भैया, इनिशियल में हमने लिए थे पॉइंट वन और पॉइंट वन बाई टू इसके काम में आ गए, तो पॉइंट वन बाई टू जो है इसके क्या हो गए, बच गए, ठीक है। और इतने बच गए तो वही पूछा आपको जो वो कितना लेफ्ट होगा, कितना बचेगा ना, मास पूछा है क्या, कोई दिक्कत नहीं, मास पूछा है तो भैया left mass, left mass of O two, तो इसके लिए क्या करूंगा, point one by two into कितना कर दूं, थर्टी टू, तो ये आ जाएगा कितना, वन पॉइंट सिक्स ग्राम की। इनिशियल में आपने कितना लिया था, आपने थ्री पॉइंट टू लिया था, थ्री पॉइंट टू में से वन पॉइंट सिक्स जो है वो बच जाएगा, वन पॉइंट सिक्स काम में आ जाएगा। I hope मेरी बातें आपके समझ पे आ गई होगी, ठीक है। तो इस तरीके के जो सवाल यहाँ से पूछे जाते हैं, मैं एक क्वेश्चन जो है वो आपको और देता हूँ इसी से रिलेटेड, आप सोचना जरा क्या हो सकता है, ठीक है। क्वेश्चन ऐसा है, two into ten to the power twenty two molecules of X two, ठीक है। फिर आपको दे रखा है ten grams of Y and twenty grams of Z, ठीक है, are taken in a container to form X Y Z compound, ठीक है। फिर आपको ये बोला आगे कि if molecular mass of X two is forty, atomic mass of Y and Z is twenty and fifty respectively, ठीक है, then calculate, calculate the maximum mass of X Y Z which can be obtained by the above reaction, which can be obtained by the above reaction, है ना। तो देखो जरा कि सबसे पहले तो जो है वो हमारे पास रिएक्शन नहीं है, तो पहला काम तो देखो बिना रिएक्शन के हम जो है वो MOLE CONCEPT में सवाल को सॉल्व नहीं कर सकते, तो पहला काम तो है रिएक्शन लिखना। और ये देख के जो है वो हम आराम से रिएक्शन लिख सकते हैं। आपको ये दे रखा देखो, एक तो है एक्स टू, एक जो है वो रिएक्शन हो रही है किसकी, वाई की, एक रिएक्शन हो रही है जेड की, और क्या बन रहा है, एक कंपाउंड बन रहा है एक्स वाई जेड। रिएक्शन को बैलेंस करते हैं, तो यहाँ कितना लगा दूँ, वन बाय टू हो गया। अब देखो कि क्या गिवन है, है ना, केस को आपको आइडेंटिफाई करना भैया कौन सा केस है, ठीक है, क्योंकि जो है वो वही बात है कि आपको कभी नहीं बोलेगा कि आप लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट लगाओ, आप जो है वो आ, कोई और कंसेप्ट, वो आपको खुद को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, और वो जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपके लिए सही रहेगा। तो गिवन क्या है, गिवन है भैया इसका तो दे रखा two into ten to power twenty two molecules, molecules, ठीक है। वाई का जो है वो कितना दे रखा है, वाई का दे रखा है भैया कितना, दस ग्राम, और जेड का दे रखा है कितना दे रखा है भैया, बीस ग्राम, ठीक है। और जो है वो ये तो गिवन है, फिर मोल में इसको कन्वर्ट करना ही है हमें, है ना, नंबर ऑफ मोल्स में कन्वर्ट करना है, तो नंबर ऑफ मोल्स में कन्वर्ट करना है तो भैया given molecule divide by N A six into ten to the power twenty three, है ना। तो ये कितना आ जाएगा भैया, इसके मोल हमारे पास आ जाएँगे वन बाय थर्टी, है ना। इसके मोल जो है वो आ गए given mass upon molar mass, ठीक है भैया, given mass upon atomic mass, तो वाई का एटॉमिक मास कितना है ट्वेंटी, तो इसके मोल आ गए वन बाय टू, और इसका जो है वो given mass upon atomic mass कितना पचास, तो इसका आ गया कितना टू बाई फाइव, ये आ गए मोल, ठीक है। अब मोल के बाद में जो वो हमें चेक करना है लिमिटिंग रिएजेंट, क्योंकि देखो कंडीशन कैसी है, कंडीशन ये है कि भैया दो या दो से ज्यादा रिएजेंट है, तीन रिएजेंट आ गए, और इंफॉर्मेशन भी दो या दो से ज्यादा रिएजेंट के बारे में दी गई है, तो तीनों के बारे में इंफॉर्मेशन है, तो ये लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट है, है ना। तो भैया मैं क्या करूंगा, जो भी गिवन मोल्स है डिवाइड बाय स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, तो ये तो आ गया वन बाय थर्टी, और इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है भैया, इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट वन बाय टू, तो ये आया वन बाय फिफ्टीन, है ना, वन बाय फिफ्टीन, ठीक है। और ये जो है वो वन बाय टू ही रहेगा, क्यों, क्योंकि भैया यहाँ पर तो एक ही है, इसका भी एक ही है, तो ये कितना रहेगा टू बाय फाइव ही रहेगा। तो इनमें से सबसे कम कौन सा है, इनमें से सबसे कम ये है, दिस इज लिमिटिंग रिएजेंट। और रिएक्शन इसी के अकॉर्डिंग होगी, कहने का मतलब जो एक्स वाई जेड बनेगा, है ना, वो किसके अकॉर्डिंग बनेगा, वो एक्स टू के अकॉर्डिंग बनेगा। जैसे ही एक्स टू खत्म हुआ तो रिएक्शन पूरी हो गई, तो एक्स वाई जेड का जो मास है वो एक्स टू पर डिपेंड करता है। तो यहां पर मैं ये बोलूंगा, देखो जरा मैं ये चेक कर लेता हूं कि इसका कितना बनेगा। तो रिलेशन क्या कहता है, reacting mole of X two divide by stoichiometric coefficient one by two, है ना। और ऊपर जो है वो फिर यहाँ पर आएगा formed mole of X Y Z divide by stoichiometric coefficient कितना, 1। क्लियर है बात। तो यहाँ देखो जरा कि भाई एन एक्स वाई जेड है ना, N X two, N X two ये कितना है भैया, ये है मेरे को कितने मोल इसके रिएक्शन करवाने हैं, वन बाय थर्टी है ना, एक, एक वन बाय थर्टी मोल पूरे रिएक्शन करवाने हैं। और जो है वो एक मिनट कुछ गड़बड़ कर दी, हाँ ठीक है। और ये ऊपर जो कितना आएगा 2, तो भैया इसके मोल कितने बनेंगे, इसके मोल बनेंगे वन बाय फिफ्टीन मैक्सिमम जो है ना, इसके वन बाय फिफ्टीन मोल बनेंगे। इसका जो मैंने वन बाय थर्टी लिया था तो वन बाय थर्टी से इसके कितने बनेंगे, वन बाय फिफ्टीन बनेंगे। क्लियर है बात। अब देखना कि आपको तो पूछा है मैक्सिमम मास कितना बनेगा, तो मास के लिए मोलर मास निकाल लो भैया, molar mass of X Y Z है ना। तो आप देखो एक्स का तो कितना है एटॉमिक मास एक्स टू, भैया एक्स टू का जो है वो कितना है, 40 है मोलर मास, तो एक्स का कितना होगा, 20 होगा, चलो ठीक है। वाई का जो है वो कितना है, वाई का 20 और इसका दे रखा है कितना, 50, तो टोटल कितना हो गया भैया, 90 हो गया ना, खत्म बात। तो भैया mass, mass of X Y Z ये आया वन बाई फिफ्टीन इंटू कितना कर दो, 90 कर दो, यही जो है वो हमारा क्या है आंसर है, इसको सॉल्व कर लो, ये आंसर है, ठीक है। तो इस तरीके के जो क्वेश्चंस है वो यहाँ से पूछे जाते हैं, है ना। और भैया अगली क्लास में हम जो है ऐसे ही कुछ और क्वेश्चंस भी लेंगे इस पर, फिर इसके बाद में जो है हम आगे बढ़ेंगे। आगे क्या है, आगे परसेंटेज यील्ड और परसेंटेज प्योरिटी ऑफ सैंपल, फिर आगे हम बात करेंगे भैया सिक्वेंशियल रिएक्शन की, है ना। फिर धीरे धीरे जो है हम इसको मोल को बाइंड अप करके और फिर कंसंट्रेशन टर्म्स स्टार्ट करेंगे। तो आई होप मेरी बातें आपके समझ में आई होगी और आज की क्लास में किसी प्रकार का कोई डाउट आपके नहीं रहा होगा। फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट में बिल्कुल मेंशन करें, मैं कोशिश करूंगा जल्दी से जल्दी उसका रिप्लाई करने की। यहाँ से मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू।